अस्सलाम वालेकुम। AI News के साथ मैं हूं आपका host doctor aammar tufai। Recent AI news क्या हैं और पिछले वीक्स के अंदर कौन-कौन सी नई जिद्दत आई है AI में, चलिए देखते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपका फ़ायदा है। Let's see. Screen आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे अगर आप देखें तो क्लाउड Anthropic वाले जो हैं, इनका लार्ज लैंग्वेज मॉडल बहुत ही ज़बरदस्त है, ChatGPT 4 की टक्कर का है और इन्होंने रिसेंटली एक नई चीज़ इंट्रोड्यूस करवाई है जिसका नाम है कंप्यूटर यूज़ और new Claude 3.5 Sonnet and Claude 3.5 Haiku। ये दो ऐसे मॉडल हैं जो ChatGPT 4 को भी पिछाड़ पिछाड़ के पीछे करते हैं। Let's see ये न्यूज़ कैसे आई। एलेक्स अल्बर्ट जो हैं बेसिकली इन्होंने अपने जो क्लाउड के एम्प्लॉय हैं बेसिकली यहाँ पे अगर देखें सो उन्होंने बोला कि Claude 3.5 Haiku is now available on the Anthropic API। API क्या चीज़ होती है? अगर आप क्लाउड Anthropic की वेबसाइट पे जाएंगे, यहाँ से आप इनकी API purchase कर सकते हैं और डिफरेंट किस्म की एप्लीकेशंस बना सकते हैं with the help of using large language models. और यहाँ पे अगर आप गौर करें, इन्होंने गूगल क्लाउड्स वर्टेक्स AI और अमेजॉन बेडरॉक और Anthropic API के थ्रू इसको आपके सामने पेश किया है और 3.5 Heiko इसका नाम है। 3.5 Heiko क्या करता है, is fastest model है, ChatGPT 4 की टक्कर का है and most intelligent cost efficient model है टू डेट। और इसकी जो स्पेशल चीज़ें हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप देखें तो Heiko ने यहाँ पे बताया है कि 3.5 Heiko, अल्बर्ट ने बताया कि 3.5 Heiko सरपास करता है ऑल प्रीवियस क्लाउड मॉडल्स। जितने भी क्लाउड के पिछले मॉडल हैं, 3.5 सोनेट जो बेसिकली रिसेंट है, फिर Heiko आया, फिर सोनेट 3.5 था हमारे पास क्लाउड का ओल्ड, फिर क्लाउड 3 ओपस था। इन दोनों से ये दोनों मॉडल बहुत अच्छे हैं और Heiko जो है ये फास्टेस्ट एंड एक्यूरेट मॉडल है। ऑफ कोर्स अगर आप न्यूएस्ट मॉडल 3.5 सोनेट की तरफ जाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है, बट ऑफ कोर्स फास्टेस्ट के लिए और एक्यूरेसी के लिए Heiko जो है वो कमाल का मॉडल है फ्रॉम Anthropic. और इसकी जो कॉस्ट है अगर आप देखें तो ये वन डॉलर पर मिलियन टोकन्स है and of course it's a bit expensive than the previous ones. अब ये जो न्यूज़ है इसको दुनिया ने बहुत अच्छे तरीके से सराहा है क्योंकि ये चुप करके अपने मॉडल्स को लॉन्च कर देते हैं और कोई वो क्या कहते हैं ना API की तरह या OpenAI की तरह डिफरेंट किस्म का रोना नहीं रोते कि हम मॉडल लेके आएंगे, कल लेके आएंगे, परसों लेके आएंगे। They work and they actually do it in a nice way. इसके अलावा जो अगली AI News है वो हमारे पास है कि OpenAI ने एक्वायर किया है Chat.com की डोमेन। अब जितनी भी OpenAI की न्यू जो ChatGPT की वेबसाइट चलेगी वो Chat.com पे चलेगी। अगर आप W W W dot chat dot com पर जाएंगे सो you will see कि Chat.com जो है वो ChatGPT dot com की तरह चल रही है और ये डायरेक्ट कर रही है। एंड यूजुअली ये जो डोमेन है ये बहुत ही बड़ी डील के थ्रू इन्होंने परचेज की। अगर आप गौर करें तो this domain had previously sold for 15.5 million euro to Shah, जो एक टेक धर्मेश शाह हैं, उन्होंने इसको परचेज किया था। Have हब स्पॉट फाउंडर भी हैं ये और बेसिकली सी टी ओ हैं, हब स्पॉट फाउंडर हैं, और इन्होंने ये डोमेन परचेज़ की, इन्होंने फिर रिसेंटली इसको बेचा and this person has made around two to three hundred thousand dollars, two to three hundred thousand dollars. और ये जो है chat G P T dot com इससे बढ़ के अब Chat.com की तरफ जाएगी। ये हुआ क्यों है? Chat.com जो है ये एक ऐसी डोमेन है क्योंकि जी पी टी का एक दौर है, जनरेटिव प्री ट्रेन ट्रांसफार्मर्स का एक दौर है, ये दौर ख़त्म हो जाएगा, फिर Chat.com का दौर आएगा क्योंकि एडवांस एजेंटिक AI आ रही है, जनरल इंटेलिजेंस आ रही है, there are many other things जिसकी बेस पे इसके एडवांटेजेस चैट जी पी टी को मिलेंगे। तो चैट जी पी टी ने रिसेंटली सिक्स बिलियन डॉलर जो है वो रेज़ किया है, तो अगर वो फिफ्टीन पॉइंट फाइव मिलियन डॉलर इस पर परचेज़ करने पे लगा देते हैं या इवन बिट मोर, तो इनका कोई नुकसान नहीं है, इनको फ़ायदा ही है क्योंकि फ्यूचर प्रूफ उन्होंने कर लिया। तो एक डोमेन, फोर लेटर डोमेन अगर इतने की बिक्री है, दैट्स अ ग्रेट थिंग। फिर आगे हमारे पास जो एक नई न्यूज़ है वो ये है कि हमारे पास पाई रोबोट आए हैं। पाई रोबोट क्या करते हैं, ये बेसिकली एक ऐसा रोबोट है जो आपके हाउस होल्ड टास्क को परफॉर्म करते हैं, लॉन्ड्री भी करते हैं, तहें भी लगा देते हैं, and there are many other things जो ये पाई रोबोट करते हैं। सो पाई रोबोट्स जो हैं ये एक ऐसा रोबोटिक सिस्टम है जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है और फिजिकल इंटेलिजेंस और इसकी लेटेस्ट AI जो है वो बहुत ही कमाल की है। अगर आप पाई रोबोट के बारे में और भी जानना चाहते हैं प्लीज़ गूगल करें और इसको ज़रूर देखिएगा। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि इंट्रोड्यूस करा दिया है चैट जी पी टी ने जी पी टी सर्च, और ये एक ऐसा, अ, मैं कहूँगा अपडेट है जो बहुत ही कमाल होने वाला है आने वाले दिनों के अंदर। चैट जी पी टी सर्च जो है अगर आप देखें तो यहाँ पे अगर आपके पास चैट जी पी टी प्लस और टीम्स का अकाउंट है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ उनको अवेलेबल है जो प्लस यूज़र हैं या टीम के यूज़र हैं, और उनको यहाँ पे अब एक सर्च द वेब देखने को मिल रहा है। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन लिखता हूँ, what is codanics dot com, मैं इसको यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड यू विल सी कि codanics dot com search the web आ जाएगा। अब यहाँ पे जाएगा ये, अब ये रियल टाइम वेबसाइट सर्च यानी कि गूगल की टक्कर का सर्च इंजन बन गया and it gives you all the results in a nice formatted way. और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसके बारे में, हमारी वेबसाइट के बारे में सारी की सारी डिटेल है। So search the web is a new thing with ChatGPT. आगे चलते हैं जी, अगली न्यूज़ ये है AI ने एक ऐसी ज़ुबान बना ली है भाई जिसके थ्रू AI डिफरेंट किस्म के टेस्ट जो है उनको देख सकती है और हिडन हेल्थ इश्यूज को भी रिवील कर सकती है। And then there are many things how the AI can reveal hidden health issues, there are many strategies. अगर आप गौर करें तो एक तो ये है कि आपकी टंग की बेस पे ये बेस्ट वे में एनालाइज कर लेती है टंग को देख के कि आपका मेडिकल डायग्नोसिस क्या है। सेकेंडली एक तो ये चीज़ है कि टंग की बेस पे आप चेक कर सकते हैं कि क्या, अ, AI कर रही है। एक और चीज़ ये है कि अगर आप यहाँ पे देखें AI tongue to टेस्ट, अगर आप ये चेक करें तो Machine Learning powered AI tongue recently बनाई गई है जिसकी बेस पे AI जो है वो बेसिकली डिफरेंट किस्म के टेस्ट जो है वो लेके आ सकती है। ठीक है, so this is a new thing. और ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं आपको समझना। क्यों? क्योंकि जो ज़ुबान है इसको देख के आपकी हेल्थ का भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। सेकेंडली इसी तरीके से AI ने एक ज़ुबान उसी की बेस पे जनरेट की है जिसके थ्रू डिफरेंट किस्म के वो एनालिसिस कर रहे हैं और AI Tongue जो है वो डिफरेंट किस्म के टेस्ट को परफॉर्म करती है या देखती है या सेंस करती है।
अभी यही नहीं, रुकें ज़रा, सिर्फ ज़ुबान तक नहीं, ये आगे काम जो है वो एडवांस मेटा का एक बेसिकली जो आप कह सकते हैं कि रोबोट है, ह्यूमन रोबोट, जो क्या करता है, एम्बेडेड, इसके अंदर एम्बॉडीड है AI through processes in which touch perception, dexterity and human robot interaction जो इसके अंदर इन्वॉल्व है। और ये वाला जो रोबोट है ये बेसिकली टच करके चीज़ों को अंदाज़ा लगाता है कि कौन सी चीज़ क्या कह रही है। इसका मेन टेक अवे ये है मेटा फेयर के अंदर बेसिकली ये क्या करते हैं, एक जैसे ह्यूमन किसी चीज़ को टच करते हैं और देखते हैं, उसी तरीके से आप अगर इस एक रोबोट को डिफरेंट किस्म की चीज़ें पकड़ाएंगे, then this robot can touch and sense those things. वो ये भी हो सकता है कि कोई डिफरेंट किस्म के मॉलिक्यूल्स हैं, डिफरेंट किस्म की सेंसेशंस हैं, डिफरेंट किस्म के जो आपके पास प्रोडक्ट्स हैं उनको भी सेंस कर सकते हैं, डिफरेंट किस्म के सैम्पल्स को भी टेस्ट कर सकते हैं। लाइक दिस, ये चेक करें, डिफरेंट प्लांट्स को टेस्ट कर रहा है, टच करने के बाद देखता है कि खुरदरे हैं, प्लेन है, क्या उसकी सेंसिटिविटी है। And at the end it can also analyse different kind of gel sensation जो इनके अंदर, अ, लगी हुई हैं, and it can produce more kind of sensitivity, अ, जो आने वाले दिनों के अंदर बहुत ही क्रूशल होने वाली है। फिर आगे AI के अंदर एक और बड़ी न्यूज़ आई है, वो ये है कि सुंदर पिचाई ने रिसेंटली जो गूगल के सीईओ हैं उन्होंने बोला है कि भाई हमारा जो कोड है उसका 25% जो है वो AI जनरेटेड है, यानी गूगल का कोड का 25%, नॉट 10%, नॉट 5%, बल्कि 25% is actually generated by AI। अगर आप इसको पढ़ें कि गूगल सीईओ सुंदर पिचाई ने बोला है कि हमने एक सिग्निफिकेंट रेवलेशन की है about the growing influence of artificial intelligence in software development during the company's third quarter earning call on Tuesday. ठीक है, according to Pichai, AI systems are now responsible for generating over 25% of the new code from Google products, while human programmers oversee and manage these AI generated. सबसे बड़ी बात इसमें ये देखने को है कि भाई अगर 25% बना है ना, लेकिन उसके ऊपर लोग बैठे हैं और उसको चेक कर रहे हैं कि किस तरीके से कितना ये 25% कितना, अ, जो है वो कोड जनरेट हुआ है। यहाँ पे एक बात मैं बताना, अ, बिल्कुल ज़रूरी समझूंगा कि जब भी आप AI से कोड लिखवाएं उसको खुद से चेक ज़रूर करें कि क्या वो सही तरीके से लिखा जा रहा है, उसको सुपरवाइज़ खुद से करें क्या ये गलत चीज़ तो नहीं बन गई, उससे अच्छे तरीके से चेक करें कि ये जो कोड हमने लिखा है ये किस तरीके से आगे यूज़ होगा। सो सुंदर पिचाई ने ये जब, अ, रिवील किया, this became a big news. AI writes over 25% of the code at Google. What does the future look like for software engineers? अब ये देखें, न्यूज़ वाले जो हैं, फोर्ब्स वाले, उन्होंने इस तरीके से इस न्यूज़ को बनाया, लेकिन अगर यहाँ पे गौर करें उसने बोला है while programmers oversee and manage those AI contribution. So इसका मतलब है AI बना ज़रूर रही है, लेकिन हम जैसे प्रोग्रामर्स उनको चाहिए जो इस तरह का काम करते हैं। अब ये तो आपको पता चल गया कि ये रिसेंट AI News है। अब मैं आपके साथ पेपर्स शेयर करूँगा जो रिसेंटली आए हैं, research paper from different companies, different research centers, different universities, जो AI के अंदर और भी इनकलाब लाने वाले हैं। Let's jump into it.
पहला पेपर आज का जो है वो कॉर्नल यूनिवर्सिटी के आर्काइव्स के ऊपर पड़ा हुआ है। This is the paper about computer and languages, mixture of in context learners. अब ये इन कॉन्टेक्स्ट लर्नर क्या है, अगर आप इसको गौर से पढ़ेंगे सो अब डेटा जो है उसको क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है। आपके डेटा में से पैटर्न्स और बाकी चीज़ें नॉइजी डेटा के अंदर से भी निकाल के इस रिसर्च पेपर के अकॉर्डिंगली एल्गोरिथम जनरेट करके आप डेटा से कॉन्टेक्स्ट लर्न कर सकते हैं, ठीक है। और इस पेपर को अगर आप गौर से पढ़ें you will see a lot of things inside this paper. और यहाँ पे एच टी एम एल पे अगर आप देखें तो आपके पास ये पूरा पेपर आ जाएगा। And then you can see कि in context learning adapts L L M by providing demonstrate without fine tuning the model parameters. आपको डेटा को, मॉडल को फाइन ट्यून नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली लार्ज लैंग्वेज मॉडल उसमें से जो रिक्वायर्ड पैटर्न है वो निकाल लेगा। This is one of the big things going on. और ये बेसिकली जो है सबमिट करवाया गया है गोइंग होंग से, और ये यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबरा का पेपर है। इस पेपर को ज़रूर पढ़िएगा, ये टाइटल आप सिर्फ लिखें गूगल पे, आपके पास पेपर आ जाएगा। Second paper is adapting while learning, grounding L L Ms for scientific problems with intelligent tool usage adaptation. अब ये पेपर जो है ये बेसिकली इतना ज़बरदस्त पेपर है, अगर आप गौर करें, large language models demonstrate promising capability in solving simple scientific problems but often produce hallucination. ठीक है, हेलुसिनेशन प्रोड्यूस करते हैं ना। अब जो नए मॉडल हैं बेसिकली उनको इंटेलिजेंट टूल अडेप्शन की बेस पे वो हेलुसिनेशन को खुद ब खुद ख़त्म करेंगे। सो अगर आप गौर करें यहाँ पे चैट जी पी टी फोर के अंदर और Claude 3.5 सोनेट और Claude 3.5 Heiko के अंदर ये ऑलरेडी चीज़ें जो हैं वो state of the art include कर दी जा चुकी हैं, यानी कि हेलुसिनेशन ख़त्म कर दी जा चुकी है। So this is one of another paper. अगला जो तीसरा पेपर है that is about Ferret U I two. This is actually mastering universal user interface underscoring, uh, understanding across platforms. अब आप क्या कर सकते हैं, ऐसा यू आई इंटरफेस बना सकते हैं या यूनिवर्सल यूज़र इंटरफेस बना सकते हैं जिसकी बेस पे आप किसी भी ऐप, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में उस यूज़र इंटरफेस को इक्वली यूज़ कर सकते हैं। For example, building a generalistic model for user interface understanding is challenging due to various functional issues such as platform diversity, resolution variation, data limitation and a lot of other things. इन्होंने इस पेपर में क्या किया है, फेरेट यू आई टू एक multi model large language model यानी कि M L L M introduce करवाया, जिससे क्या होगा, यूनिवर्सल यू आई अंडरस्टैंडिंग होगी across wide range of platforms including iPhone, Android और बाकी चीज़ें। अक्सर क्या होता था कि आईफोन के लिए जो आपका मॉडल था वो डिफरेंट काम करता था, एंड्रॉयड के लिए डिफरेंट, वेब पेज पे डिफरेंट, आईपैड पे डिफरेंट, पीसी पे डिफरेंट और डिफरेंट जगहों पे डिफरेंट तरीके से काम करता था। बट नाउ इस एक यू आई, अ, मॉडल के through, multi, uh, multi model large language model के थ्रू अब आप मल्टीपल किस्म के जो आपके यू आई इंटरफेसेस हैं उनको रीड भी कर सकते हैं, उन्हें बना भी सकते हैं और उनके ऊपर काम भी कर सकते हैं within one framework. This is huge, this is really huge जो फ्यूचर के अंदर होने वाला है। अब अगर पेपर अब लॉन्च हुआ है इसका मतलब है देयर आर मेनी पीपल जो इसके ऊपर ट्राई करने वाले हैं और इसको अडेप्ट करने वाले हैं इंडस्ट्री के अंदर। इस वजह से मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि please go for it and look into these kind of papers. तो इसको मैं समराइज़ करता हूँ आज की सारी न्यूज़ को। सबसे पहले क्लाउड का जो है वो सोनेट हमारे पास आया था मॉडल, अब Claude 3.5 Heiko आ गया।
The second one is Heiko के ऊपर जो बेंच मार्किंग है वो ट्विटर के ऊपर इन भाई साहब ने दिए हैं, इनको फॉलो कर लें और आप मुझे भी ट्विटर पे फॉलो कर लें अगर आपके पास ट्विटर की आईडी है एट aammar tufai पे। और बेंच मार्क के अलावा हमारे पास OpenAI ने चैट जीपीटी जो है, चैट जीपीटी वालों ने Chat.com को परचेज़ कर लिया है। ये वाला Pi Robots जो है वो न्यू टेक्नोलॉजी है जो घर के हाउस होल्ड के काम आपके कर देंगे। जैसे ये एक तय लगा रहे हैं किसी एक डब्बे की, and you can see they can also make a तय, या आपकी जो शर्ट है उसको भी तय कर सकते हैं। फिर इंट्रोड्यूसिंग ChatGPT Search आ चुका है प्लस और टीम वालों के पास। फिर टंग के बेस पे आपका जो हेल्थ एनालिसिस हो सकता है, एंड then AI tongue भी बना दी जा चुकी है। उसके बाद हमारे पास जो है ह्यूमन जो सेंसेशन है उसकी बेस पे मेटा यानी कि फेसबुक वालों ने ह्यूमन रोबोट बनाया which can actually sense not only the touch perception but dexterity and human robot interaction, वो भी देख सकते हैं। जैसे आपको किसी को टच करते हैं तो आपको सेंसेशन आती है, इस तरह अगले बंदे को भी सेंसेशन आती है। जैसे हम सलाम लेते हैं किसी के साथ, इसी तरह आप रोबोट के साथ भी इंटरेक्ट कर पाएंगे। अगली चीज़ जो हमने यहाँ पे देखी है वो है 25% गूगल का कोड जो है वो वहाँ से लिखा जाता है। फिर ये तीन पेपर देखें और इसी के साथ ही आज की AI News को मैं एंड करता हूँ। अगर आपको इस तरह की AI News पसंद है, please like this video, share this video and subscribe our channel. And if you want to know more about AI news तो मुझे बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर आपको ये AI News कैसी लगी। एंड इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं और AI News आपके लिए लाने वाला हूँ। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, codanics को फॉलो करते रहें। See you in the next one. Take care. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।